हे गाइस, स्वागत है आप लोगों का हमारे YouTube channel best notes tutorial में। मैं मनवर सिंह लाया हूँ 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज जो काफ़ी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो है राज्य में स्वतंत्रता आंदोलन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न है, राज्य का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होने का गर्व किसको प्राप्त है? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए, कालू सिंह मेहरा का। इनका जन्म सन 1831 में हुआ था। 1831 में चंपावत जिले के विसुंग यानी लोहा घाट गांव के कालू सिंह मेहरा ने कुमाऊं क्षेत्र में गुप्त संगठन क्रांतिवीर बनाकर अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन चलाया। इन्हें उत्तराखंड का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी होने का गर्व प्राप्त है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अल्मोड़ा में राजनीतिक संचेतना बढ़ाने के लिए डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब हुई थी? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, सन 1870 में। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य की भाषा यानी कुमाऊनी में प्रथम अखबार का प्रकाशन किस जिले से शुरू हुआ? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, अल्मोड़ा जिले से। सन 1871 से अल्मोड़ा अखबार के प्रकाशन राज्य में विशेषकर कुमाऊं क्षेत्र में राजनीतिक चेतना का विस्तार हुआ था। तो अल्मोड़ा जिले से कुमाऊनी भाषा में अखबार का प्रकाशन हुआ था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो है कोलकाता कांग्रेस अधिनियम सन 1886 में उत्तराखंड से दो लोगों ने भाग लिया था, उनमें से एक थे, यानी उनमें से एक व्यक्ति कौन थे? तो वो थे आपके ऑप्शन बी, ज्वालादत्त जोशी जी। सन 1886 में कलकत्ता में हुए कांग्रेस के दूसरे सम्मेलन में कुमाऊं क्षेत्र के ज्वाला ज्वालादत्त सहित दो नेताओं ने भाग लिया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। राजनीतिक चेतना के विस्तार के लिए सन 1903 में हैप्पी क्लब की स्थापना किसने की थी? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, पंडित गोविंद बल्लभ पंत जी ने। बीसवीं सदी के प्रथम दशक में उत्तराखंड के राजनीतिक मंच पर पंडित गोविंद बल्लभ पंत का प्रवेश हुआ था। राज्य में राजनीतिक चेतना के विस्तार के लिए सन 1903 में हैप्पी क्लब की हैप्पी क्लब नाम की एक संस्था स्थापित की थी। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
तो अगला जो क्वेश्चन है वो है राज्य में वन नीति के विरोध में व्यापक जन आंदोलन कब से कब तक चला? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी 1911 से 1917 तक। सरकार की वन नीति के विरोध में अल्मोड़ा, नैनीताल और गढ़वाल जनपदों में सन 1911 से सन 1917 के बीच व्यापक जन आंदोलन चला। इस क्षेत्र के नेताओं ने इस आंदोलन को स्वतंत्रता आंदोलन से जोड़कर इसको और व्यापक बना लिया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। राजनीतिक चेतना के विस्तार के लिए अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो वो हुई थी आपकी सन 1912 में, ऑप्शन बी। राज्य में राजनीतिक चेतना के प्रसार तथा आंदोलन को संगठित ढंग ढंग से चलाने के लिए कुमाऊं क्षेत्र में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना की गई थी। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से राज्य में होम रूल लीग आंदोलन चलाया गया था। तो option A Victor Mohan Joshi, option B Badri Dutt Pandey, option C Chiranji Lal, option D उपरोक्त सभी। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, चिरंजी लाल, बद्री पांडे, बद्री दत्त पांडे और विक्टर मोहन जोशी। तिलक और बेसेंट द्वारा सन 1914 में शुरू किए गए होम रूल यानी स्वशासन लीग आंदोलन से प्रेरित होकर विक्टर मोहन जोशी, बद्रीनाथ पांडे, बद्रीनाथ या बद्रीदत्त पांडे, ये चिरंजी लाल और हेमचंद आदि ने मिलकर राज्यों में होम रूल लीग की लीग आंदोलन चलाया था। तो तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी ने देहरादून की यात्रा किस सन में की थी? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, सन 1916 में। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद सन 1916 में गांधी जी ने देहरादून की भी यात्रा पर गए थे। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सन 1916 में किन महानुभावों के प्रयासों से कुमाऊं परिषद गठित हुआ? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, बद्री दत्त पांडे, हरगोविंद पंत और पंडित गोविंद बल्लभ पंत।
तो राज्य की सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तथा शैक्षणिक समस्याओं पर विचार करने के लिए गोविंद वल्लभ पंत, हरगोविंद पंत, बद्रीदत्त पांडे आदि नेताओं के प्रयासों से सन 1916 में कुमाऊं परिषद का गठन हुआ। आगे चलकर यह परिषद कुली बेगार, कुली उतार, जंगलात कानून, बंदोबस्त प्रणाली आदि स्थानीय समस्याओं के साथ ही स्वतंत्रता आंदोलन में भी यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाने लगा। रॉलेट एक्ट के विरोध में परिषद ने विरोध प्रदर्शन और सभाएं आयोजित की। सन 1926 में इसका कांग्रेस में विलय हो गया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, नमक सत्याग्रह के दौरान अल्मोड़ा नगर पालिका भवन पर कुंती वर्मा, मंगला व रेवती आदि महिलाओं ने किसके नेतृत्व में तिरंगा फहराया था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, विश्वनी शाह देवी या विश्वनी देवी शाह, कुछ भी बोल सकते हैं। नमक सत्याग्रह के समय ही अल्मोड़ा के नगर पालिका भवन पर विश्वनी शाह देवी के नेतृत्व में कुंती वर्मा, जीवंती, मंगला व रेवती आदि महिलाओं ने तिरंगा फहराया था। तो अगले क्वेश्चन है, सन 1932 में राज्य के किस महिला आंदोलनकारी को जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश जारी किया गया था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, कुंती वर्मा। स्वतंत्रता आंदोलन में महिलाओं के बढ़ते योगदान को दबाने के लिए फरवरी सन 1932 में राज्य की महि, आठ महिलाओं को फतेहगढ़ जेल तथा पद्मा जोशी को लखनऊ जेल में भेजा गया और कुंती वर्मा को जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश जारी किया गया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सन 1941 में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, सरला बहन। सन 1941 में गांधी जी ने अपनी विदेशी शिष्या सरला बहन, जो कि इंग्लैंड की मूल निवासी थी और जिनका पूर्व नाम हाइलो मना था, हाइलो मना, उनको अल्मोड़ा भेजा। उन्होंने कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना भी की। इस आश्रम ने कताई बुनाई के साथ ही महिलाओं को स्वतंत्रता आंदोलन के लिए भी तैयार करने का कार्य किया था। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
लक्ष्मी आश्रम से जुड़ी वह कौन सी दो बहनें थी जिन्होंने सर्वोदय का व्यापक प्रचार प्रसार किया? तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन ए और बी, यानी ऑप्शन डी, बसंती और कमला। ओके, तो लक्ष्मी आश्रम से जुड़ी दो सगी बहनों कमला और बसंती ने सर्वोदय का प्रचार प्रसार में अहम भूमिका निभाई थी। तो अगला क्वेश्चन है, गांधी जी की दूसरी विदेशी शिष्य कौन थी? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, मीराबाई। इनकी जो पहली विदेशी शिष्य थी वो थी सरला बहन, जो कि इंग्लैंड की मूल निवासी थी। तो मीरा बहन, गांधी जी की दूसरी विदेशी शिष्य मीरा बहन थी। इन्होंने ऋषिकेश में पशु लोक की स्थापना की और महिला जागृति में अपना अमूल्य योगदान भी दिया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन स्वतंत्रता आंदोलन को गति देने के सर्वप्रथम किसके नेतृत्व में शुरू किया गया? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, बुद्धि वल्लभ पंत। ओके, तो अल्मोड़ा के डिबेटिंग क्लब द्वारा सन 1871 ईस्वी से अल्मोड़ा अखबार का साप्ताहिक का प्रकाशन शुरू हुआ था। इस अखबार में राज्य में चल रहे जन आंदोलन तथा स्वतंत्रता आंदोलन को नई दिशा दी। सन 1918 के होली के अंक के संपादक में बद्रीदत्त पांडे ने गजल के माध्यम से तत्कालीन कमिश्नर पर प्रहार किया था, जिससे पेपर पर जुर्माना लगा दिया गया और पेपर बंद हो गया था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अल्मोड़ा अखबार के बंद होने के बाद संपादक बद्रीदत्त पांडे ने सितंबर सन 1918 से कौन सा साप्ताहिक निकालना शुरू किया था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, शक्ति का। अल्मोड़ा अखबार के बंद होने के बाद सितंबर 1918 से बद्रीदत्त पांडे ने शक्ति नाम से एक साप्ताहिक का प्रकाशन करने लगे थे। तो अगला क्वेश्चन है, तो अगला जो क्वेश्चन है वो है गढ़वाली मासिक पत्र किसके संपादकत्व में शुरू हुआ था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, गिरिजादत्त नैथानी जी। ओके, तो देहरादून के गढ़वाल यूनियन द्वारा सन 1905 में देहरादून से गिरिजादत्त नैथानी के संपादकत्व में गढ़वाली मासिक पत्र शुरू हुआ था। तो अगला क्वेश्चन है, कर्मभूमि का प्रकाशन किस सन में हुआ था? तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 1939 उन्नीस सौ उनतालीस। भैरव दत्त के संपादकत्व में सन उन्नीस सौ उनतालीस में लैंसडाउन यानी पौड़ी से कर्मभूमि का प्रकाशन हुआ था। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। युगवाणी का प्रकाशन किस जनपद से हुआ था? तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, देहरादून। सन 1941 में देहरादून से युगवाणी का प्रकाशन शुरू हुआ था। हे गाइस, हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में नए दिन के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care and good luck for your exam. Thanks for watching.